बूढ़े सेठ की संस्कारी बहू। बूढ़े सेठ की संस्कारी बहू ने लक्ष्मी जी को जाने से कैसे रोका? एक बूढ़े सेठ थे, वे खानदानी रईस थे। धन ऐश्वर्य प्रचुर मात्रा में था, परंतु लक्ष्मी जी का तो है चंचल स्वभाव, आज यहाँ तो कल वहाँ। सेठ ने एक रात को स्वप्न में देखा कि एक स्त्री उनके घर के दरवाजे से निकलकर बाहर जा रही है। उन्होंने पूछा, हे देवी, आप कौन हैं? मेरे घर में आप कब आई और मेरा घर छोड़कर आप क्यों और कहाँ जा रही हैं? वह स्त्री बोली, मैं तुम्हारे घर की वैभव लक्ष्मी हूँ। कई पीढ़ियों से मैं यहाँ निवास कर रही हूँ, किंतु अब मेरा समय यहाँ पर समाप्त हो गया है, इसलिए मैं ये घर छोड़कर जा रही हूँ। परंतु सेठ जी बहुत ही धार्मिक और निष्ठावान व्यक्ति थे। उन्होंने अपनी बहुओं को रात में आए हुए स्वप्न का वृतांत सुनाया और सलाह मांगी कि लक्ष्मी जी को जाने से कैसे रोका जाए। लक्ष्मी जी ने जाते हुए सेठ से कहा, मैं तुम पर अत्यंत प्रसन्न हूँ, क्योंकि जितना समय मैं तुम्हारे पास रही, तुमने मेरा सदुपयोग किया। संतों को घर पर आमंत्रित करके उनकी सेवा की, गरीबों को भोजन कराया, धर्मार्थ कुएं तालाब बनवाए, गौशाला व प्याऊ बनवाई। तुमने लोक कल्याण के कई कार्य किए। अब जाते समय मैं तुम्हें वरदान देना चाहती हूँ, जो चाहे मुझसे मांग लो। सेठ ने कहा, मेरी चार बहुएं हैं, मैं उनसे सलाह मशवरा करके आपको बताऊंगा। आप कृपया कल रात को पधारें। सेठ ने चारों बहुओं की सलाह ली। उनमें से एक ने अन्न के गोदाम तो दूसरी ने सोने चांदी से तिजोरियां भरवाने के लिए कहा, किंतु सबसे छोटी बहू धार्मिक कुटुंब से आई थी, बचपन से ही सत्संग में जाया करती थी। छोटी बहू ने कहा, पिताजी, लक्ष्मी जी को जाना है तो जाएंगी ही और जो भी वस्तुएं हम उनसे मांगेंगे वे भी सदा नहीं टिकेंगी। यदि सोने चांदी रुपये पैसों के ढेर मांगेंगे तो हमारी आने वाली पीढ़ी के बच्चे अहंकार और आलस में अपना जीवन बिगाड़ देंगे। इसलिए आप लक्ष्मी जी से कहना कि वे जाना चाहती हैं तो अवश्य जाएं, किंतु हमें यह वरदान दे कि हमारे घर में सज्जनों की सेवा पूजा हरि कथा सदा होती रहे तथा हमारे परिवार के सदस्यों में आपसी प्रेम बना रहे, क्योंकि परिवार में प्रेम होगा तो विपत्ति के दिन भी आसानी से कट जाएंगे। दूसरे दिन रात को लक्ष्मी जी ने स्वप्न में आकर सेठ से पूछा, तुमने अपनी बहुओं से सलाह मशवरा कर लिया, क्या चाहिए तुम्हें? सेठ ने कहा, हे माँ लक्ष्मी, आपको जाना है तो प्रसन्नता से जाइए, परंतु मुझे यह वरदान दीजिए कि मेरे घर में हरि कथा तथा संतों की सेवा होती रहे तथा परिवार के सदस्यों में परस्पर प्रेम बना रहे। ये सुनकर लक्ष्मी जी चौंक गईं और बोली, ये तुमने क्या मांग लिया?
जिस घर में हरि कथा और संतों की सेवा होती हो तथा परिवार के सदस्यों में परस्पर प्रीति रहे, वहां तो साक्षात नारायण का निवास होता है। और जहां नारायण रहते हैं वहां मैं उनके चरण दबाती हूँ और मैं चाहकर भी उस घर को छोड़कर नहीं जा सकती। ये वरदान मांगकर तुमने मुझे यहाँ रहने के लिए विवश कर दिया है। इस प्रकार छोटी बहू ने अपनी कुशलता से लक्ष्मी जी को न केवल जाने से रोका, बल्कि हरि भक्ति और भागवत भजन जीवन प्रसाद भी पाया।
आपको ये कहानी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और comment जरूर करें। धन्यवाद।